नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
ईसासनी स्थित सिद्धिविनायक गालेधारक मेंटेनेंस सहकारी संस्था राय टाउन टू सोसाइटी के सातवें स्थापना दिवस समारोह में विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन हुआ। परिसर के छोटे बच्चों व लड़कियों ने मनमोहक नृत्य प्रदर्शन कर सभी को मंत्रमुग्ध कर दिया। इस अवसर पर वॉलीबॉल प्रतियोगिता में विजेता टीम को पुरस्कृत किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता सामाजिक कार्यकर्ता बाबा देशपांडे ने की और मुख्य अतिथि के रूप में सुरेश कालबांडे उपस्थित थे। इस मौके पर सोसाइटी संस्थापक वासुदेव राउत, लीलाधर पटले, दिलीप चरपे, सुरेखा राउत का सत्कार किया गया। अपने प्रस्तावना में सोसाइटी के सचिव राजू वनवे ने राय टाउन टू परिसर के विकास कार्य पर प्रकाश डाला। वहीं कालबांडे ने विकास कार्य में हर संभव मदद करने का आश्वासन दिया। सफलतार्थ नरेंद्र पाटिल, कालिदास मस्कर, मनोहर भीशीकर, अभिजीत दलवी, चंद्रशेखर राउत, अमित शर्मा, राजेंद्र मारोटकर, प्रफुल्ल सांचेला, कविता वारके, लीना मंडपे, निशा बड़वाइक ने प्रयास किए। संचालन प्रणाली दलवी ने किया। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार NAGPUR और अमरावती जिले के दौरे पर है। दो दिन पहले शरद पवार के मुंबई आवास पर हिंसक आंदोलन हुआ था, जिसके बाद अमरावती एवं NAGPUR में बड़ी संख्या में पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया। रामनवमी जुलूस और शरद पवार के दौरे के लिए अकोला, यवतमाल, वाशिम, चंद्रपुर और NAGPUR से अतिरिक्त पुलिस बल को अमरावती में बुलाया गया। मौके पर पुलिस तैनात कर दी गई है। रविवार साढ़े दस बजे NAGPUR विमानतल पर पवार का आगमन हुआ। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी कार्यकर्ता, पदाधिकारी और सभी यूनिट सेल के अध्यक्ष बड़ी संख्या में उपस्थित थे। कार्यकर्ताओं में भरपूर जोश था। विमानतल ढोल ताशे की ध्वनि से गूंज उठा था। पवार साहब तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ है के नारे लग रहे थे। स्वागत के लिए शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे की अध्यक्षता में बाबा गुर्जर, पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध मोहिते पाटिल, पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, दीनानाथ पडोले, अनिल अहिरकर, प्रकाश गजभिये पदाधिकारियों के साथ उपस्थित थे। रविवार को NAGPUR व अमरावती दौरे पर नगर पहुंचे राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के मुखिया शरद पवार के NAGPUR विमानतल पर आगमन का दृश्य शहर राकापा अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे सहित बड़ी संख्या में पदाधिकारी व कार्यकर्तागण उपस्थित थे। कोरोना का असर कम हो गया है और अब स्थिति सामान्य हो गई है। मेट्रो यात्रियों की संख्या बढ़ रही है। वहीं इन यात्रियों में स्कूल और कॉलेज के छात्रों की संख्या भी बढ़ रही है। छात्रों को मेट्रो परियोजना के बारे में विस्तृत जानकारी देने और उनकी यात्रा को आसान बनाने के लिए महामेट्रो द्वारा प्रयास किया जा रहा है। उस प्रयास का एक हिस्सा मेट्रो संवाद है। इस तरह से आयोजित संवाद कार्यक्रम शैक्षिक केंद्रों, विभिन्न कार्यालयों, व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में लगातार आयोजित किए जाते हैं। इसी क्रम में हाल ही में NAGPUR के Bishop Cotton school and college में मेट्रो संवाद का आयोजन किया गया था। यह कार्यक्रम स्कूल और कॉलेज के छात्रों के साथ साथ शिक्षकों और गैर शिक्षण कर्मचारियों को NAGPUR मेट्रो परियोजना के विभिन्न पहलुओं के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए आयोजित किया गया था।
स्कूल में आयोजित संवाद कार्यक्रम के दौरान परियोजना के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई। ऐप के माध्यम से या बिना नकदी या कैश के उपयोग के टिकट कैसे प्राप्त करें या यदि आप महाकार्ड का उपयोग करते हैं तो आपको कैसे टिकट फीडर सेवा मिल सकती है, इस विषय पर जानकारी दी गई। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन द्वारा पक्षियों के लिए झाड़ों पर दाना पानी पात्र लगाए गए। भीषण गर्मी के चलते इन दिनों NAGPUR का पारा 45 डिग्री सेल्सियस के पार जाने वाला है। इस कारण से पक्षियों को पानी के लिए कठिनाइयों से जूझना पड़ता है। पक्षियों व पर्यावरण का संवर्धन करने के लिए ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन द्वारा महाराज बाग, रामदासपेठ व धंतोली पत्रकार colony garden, NIT Shankarnagar garden में 120 दाना पानी मिट्टी के पात्र पेड़ों पर लगाए गए। इन पात्रों में दाना पानी डालने की व्यवस्था बगीचे में नियमित व्यायाम और योगा करने वाले ग्रुप ने जवाबदारी ली। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन पर्यावरण संवर्धन हेतु maharashtra की जनता को आह्वान किया है कि कहीं ऐसा पात्र नजर आए तो उसमें दाना पानी जरूर डाले और इस चिलचिलाती धूप में मूक प्राणियों को आश्रय अवश्य दे। इस अभियान में ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन के फाउंडर संदीप मानकर, कमलेश कोकास, मोंटी चोपड़ा, राजीव जायसवाल, सचिन पुनियानी, राधा विंचुलकर, रेखा देशमुख, दीप्ति बारापत्रे, राजीव नायडू, डॉक्टर वैरागड़े, राजेश टावरी, कल्पना डोंगरे, सुजीत रामटेके, प्रशांत शाक्य, उमेश हेडाऊ ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। रविवार को शिवसेना जय maharashtra जनरल व राष्ट्रीय माथाड़ी कामगार सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष संदीप राय की ओर से पूर्व सांसद प्रकाश जाधव जी के मार्गदर्शन में विनोद कल्याणी और सोनाली कल्याणी के नेतृत्व में महल शनि मंदिर में रामनवमी के उपलक्ष्य में महाआरती का आयोजन और प्रसाद का वितरण किया गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से दीपक शेंद्रे, माधुरी पालीवाल, मनीषा ठाकरे, जय रामटेके, संजय कशोधन, पीयूष मेश्राम, प्रगति गणवीर आदि उपस्थित थे। महर्षि नाथूबाबा चौक में महाप्रसाद का वितरण किया गया। महाप्रसाद में श्रद्धालुओं के लिए मिठाई व पुलाव था। The fresh fish dealer association के अध्यक्ष सीताराम शंकरलाल गौर की देखरेख में महाप्रसाद श्रद्धालुओं में वितरित किया गया। प्रसाद वितरण में राकेश गौर, कुणाल गौर, इंद्रेश गौर, नीलेश गौर, संजय पातरकर, प्रकाश कटारे, धीरज गौर, अमित गौर, राहुल गौर, सोमेश गौर, मनीष गौर, अनिल गौर, कोमल गौर, भोई समाज पंच कमेटी के सचिव प्रोफेसर राहुल जी गौर एवं संपूर्ण एसोसिएशन के पदाधिकारीगण उपस्थित थे। भगवान रामचंद्र का जन्मदिन रामनवमी के तौर पर मनाया जाता है। रविवार को राज्य के ऊर्जा मंत्री और NAGPUR जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने शहर के विभिन्न स्थानों का दौरा किया और लोगों को रामनवमी की शुभकामनाएं दी। इस त्यौहार को शहर में बड़े पैमाने पर मनाए जाने के कारण विविध संस्थाएं पूरे शहर में कार्यक्रमों का आयोजन और संचालन करने में जुटी हुई थी। श्री रामनवमी के अवसर पर NAGPUR में रविवार सुबह से ही श्री राम जय राम जय जय राम के जयघोष सुनाई दे रहे थे। इस अवसर पर अखिल भारतीय सेवा दल के संगठक कृष्ण कुमार पांडे, NAGPUR शहर कांग्रेस के उपाध्यक्ष रत्नाकर जयपुरकर, सुरेश पाटिल, दीपक खोबरागड़े, मूलचंद मेहर, जितेंद्र बेलेकर, सतीश पाली, दिनेश साधनकर, प्रफुल्ल किरपाने, विपुल महल्ले, गीता श्रीवास, सुरेश जग्यासी, शालिनी धोटे, अजीत सिंह, आसिफ शेख, राकेश इखार, मुकेश वानखेड़े, महेश राठौड़, सतीश इखार, राकेश निकोसे आदि मान्यवर मुख्य रूप से उपस्थित थे। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने दयानंद पार्क, टेकानाका, कांजी हाउस चौक, बिनाकी, गांधी चौक, साई मंदिर चौक, वसंत शाह चौक, नारागांव, यादव नगर, हनुमान मंदिर, बेली शॉप सहित शहर के विभिन्न स्थानों का दौरा किया और नागरिकों को रामनवमी की शुभकामनाएं दी। रविवार शाम को पश्चिम NAGPUR नागरिक संघ की ओर से रामनगर में श्री राम शोभा यात्रा का भव्य आयोजन किया गया। यात्रा प्रारंभ होने से पहले केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने श्री राम की पालकी का पूजन किया। इसके बाद जय श्री राम के जयकारे के साथ श्री राम की पादुकाओं का जुलूस निकाला गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से पूर्व सांसद अजय संचेती, पूर्व मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले, शिरीष देव, आनंद परचुरे, विधायक परिणय फुके, विधायक विकास ठाकरे, संस्था के अध्यक्ष रवि वाघमारे, सचिव राजीव कुलते, कोषाध्यक्ष विनीत जोशी, उपाध्यक्ष अशोक पात्रीकर, मिलिंद वझलवार, अजय डबीर, अरुण काले, श्रीराम सावरकर, राहुल पुराणिक आदि मान्यवर उपस्थित थे। रामनगर में पिछले दो साल से कोरोना महामारी के कारण रामनवमी के अवसर पर जुलूस नहीं निकाला गया था। इस बार सभी प्रतिबंध हटा दिए जाने के बाद पहले की तरह ही श्री राम की भव्य शोभा यात्रा निकाली गई है। रामनगर का मंदिर आकर्षक रोशनाई से जगमगा रहा था, जिससे पूरे क्षेत्र में मानो तत्कालीन अयोध्या में तब्दील होता नजर आ रहा था। जैसे ही जिला प्रशासन ने जुलूस की अनुमति दी, पिछले सालों की तरह भव्य तरीके से जुलूस निकाला गया। जुलूस का मुख्य आकर्षण श्री राम का रथ था। रविवार शाम को अंबाझरी बायोडायवर्सिटी पार्क में तकरीबन 20 हेक्टेयर क्षेत्र में आग लग गई, जिससे बड़े पैमाने पर पेड़ और घास जलकर खाक हो गई। अंबाझरी के रेंज वन अधिकारी आशीष निनावे ने बताया कि पार्क के निकट स्थित माधव नेत्रालय के कर्मचारियों ने अपशिष्ट सामग्री और कचरा जला दिया और देखते ही देखते इस आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। आग की लपटें शाम के करीब साढ़े चार बजे पार्क में प्रवेश कर गई। एहतियात के तौर पर घटनास्थल पर मौजूद फील्ड स्टाफ ने एयर ब्लोअर की मदद से आग बुझाने का प्रयास किया। इस बीच वन अधिकारियों ने फायर ब्रिगेड से भी संपर्क करके मदद मांगी। दमकल की तीन गाड़ियां तुरंत मौके पर पहुंची और शाम के करीब साढ़े सात बजे तक आग पर काबू पा लिया गया। फिलहाल अधिकारीगण पार्क में आग से हुए नुकसान के बारे में ठीक से नहीं बता पा रहे हैं। जल्द नुकसान का सटीक तरीके से जायजा लिया जाएगा और आगे की कार्रवाई की जाएगी।
यातायात पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर तीन हजार तीन सौ छप्पन वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख सात हजार रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत ग्यारह मामलों में बारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे सत्ताईस हजार रुपये का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे चार हजार रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से NAGPUR सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। मध्य भारत हिंदी साहित्य समिति का वर्ष 2021 का शताब्दी सम्मान मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल के करकमलों से साहित्यकार डॉक्टर दामोदर खड़से को इंदौर में आयोजित एक विशेष समारोह में प्रदान किया गया। इस अवसर पर लोकसभा की पूर्व अध्यक्षा सुमित्रा महाजन, सांसद शंकर लालवानी, समिति के सभापति सूर्य प्रकाश चतुर्वेदी, मध्य प्रदेश साहित्य अकादमी के निदेशक विकास दवे, समिति के उपसभापति सूर्यकांत नागर, वीणा के संपादक राकेश शर्मा सहित कई गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। डॉक्टर खड़से को यह सम्मान साहित्य के प्रति उनके अपार योगदान के लिए दिया गया है। इस पुरस्कार में एक लाख रुपए की राशि व प्रशस्ति पत्र का समावेश है। शुक्रवार को रायसोनी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस द्वारा आयोजित राष्ट्रीय छात्र संसद 2022 का मंत्रमुग्ध कर देने वाला दूसरा दिन था। पहले दिन रशिया यूक्रेन युद्ध और कृषि विधेयक यू टर्न जैसे मुद्दों पर प्रख्यात गणमान्य व्यक्तियों द्वारा चर्चा की गई। वाइस एडमिरल दिनेश त्रिपाठी ने रायसोनी समूह के अध्यक्ष सुनील रायसोनी और राजनीतिक संपादक मनीष अवस्थी के साथ समापन सत्र की शोभा बढ़ाई। अपने समापन भाषण में वाइस एडमिरल त्रिपाठी ने समुद्र का महत्व और नीली इकोनॉमी जैसे मुद्दों पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि समुद्र हमारी धरती के पूरे क्षेत्रफल का सत्तर प्रतिशत हिस्सा है। बहुत सारे व्यवसाय किसी न किसी तरह समुद्र पर निर्भर है। भारतीय समुद्र तट पर किसी भी प्रकार की अस्थिरता भारत की प्रगति में ब्रेक की तरह साबित हो सकती है। उन्होंने आगे कहा कि समुद्र हमारी रोजमर्रा के जीवन पर भी असर डालता है, इसलिए हमें समुद्र के महत्व को समझना जरूरी है। तृतीय सत्र का आयोजन वरिष्ठ अधिवक्ता प्रभाकर रामचंद्रन, सामाजिक कार्यकर्ता योगिता भयाना, फिल्म निर्माता आदित्य शर्मा और वरिष्ठ अधिवक्ता समन सिंह की उपस्थिति में कोर्ट रूम ड्रामा रील बनाम रियल विषय पर किया गया। कार्यक्रम का संचालन मृण्मयी भजक ने किया और उन्होंने मान्यवरों का आभार भी माना। नवरात्र के उपलक्ष्य में आयोजित संगीतमय श्रीमद् भागवत ज्ञान यज्ञ महोत्सव मानेवाड़ा के बालाजी नगर में जारी है। चित्रकूट के भागवत कथाकार योगेश कृष्णा महाराज ने भक्तों के समक्ष सुदामा चरित्र का वर्णन किया। उन्होंने कहा कि मित्रता करो तो भगवान श्री कृष्ण और सुदामा जैसी करो। सच्चा मित्र वही है जो अपने मित्र की परेशानी को समझे और बिना बताए ही उसकी मदद कर दे। परंतु आजकल लोगों के बीच स्वार्थ की मित्रता ही होती है। जब तक स्वार्थ सिद्ध नहीं होता है तब तक ही मित्रता बरकरार होती है। मित्रता सीखनी हो तो भगवान श्री कृष्ण से प्रेरणा लेकर सीखो।
जैसे ही श्री कृष्ण भगवान को द्वारपालों ने यह बताया कि द्वार पर एक सुदामा नाम का दरिद्र व्यक्ति खड़ा है और अपने आप को आपका मित्र बता रहा है, वैसे ही श्री कृष्ण नंगे पाव अपने परम मित्र से मिलने दौड़ पड़े और सुदामा को रोककर अपने गले लगाकर उसका स्वागत किया। इससे द्वारपाल भी हैरान रह गए। इस तरह श्री कृष्ण ने संदेश दिया कि राजा हो या रंक, मित्रता में सब बराबर होते हैं। कथा के दौरान बीच बीच में महाराज जी ने सुंदर सुंदर भजनों की झड़ी लगा दी, जिससे श्रद्धालु मंत्रमुग्ध हो गए। एनएसयूआई के बावनवें स्थापना दिवस के अवसर पर nagpur स्थित बेझनबाग कार्यालय में झंडा वंदन कर स्थापना दिवस मनाया गया। इस अवसर पर maharashtra प्रदेश युवक कांग्रेस के अध्यक्ष कुणाल राउत मुख्य रूप से उपस्थित थे। इस अवसर पर प्रदेश महासचिव अजीत सिंह, आमिर नूरी, राष्ट्रीय समन्वयक शादाब सोफी, जिला उपाध्यक्ष अनिरुद्ध पांडे, जिला महासचिव नागेश गिरहे, फरमान अली, चेतन मेश्राम, कुणाल चौधरी, प्रणय पांढरे, रौनक नांदगावे, ओवेस जैनुल, हर्ष बर्डे, क्षितिज साखरे, प्रदीप हिवसे, मोहम्मद साहिल, जावेद शेख, मोहम्मद रिजवान, नावेद खान, प्रवीण कड़बे, रहमान खान, रॉयल गेडाम, तेजस सोनकुसरे, दया शाहू आदि उपस्थित थे। श्री टेकड़ी रोड हनुमान मंदिर समिति गौलीपुरा सीताबर्डी की ओर से श्री हनुमान जन्म महोत्सव के उपलक्ष्य में शनिवार 16 अप्रैल को भव्य महाप्रसाद का आयोजन किया गया है। इसकी तैयारियां जोर शोर से चल रही है। श्री हनुमान जन्म महोत्सव के विविध कार्यक्रम 11 अप्रैल से 16 अप्रैल तक आयोजित किए गए हैं। आज श्री अखंड रामायण पाठ का आयोजन दुर्गा माता रामायण मंडल द्वारा किया जाएगा। 12 अप्रैल को श्री रामायण पाठ, विराम व हवन, द्वादश ज्योतिर्लिंग, पार्थिव पूजन, रुद्राभिषेक व सुंदरकांड होगा। 13 अप्रैल को लोहापुल माता मंदिर महिला मंडल व श्री गुरुदाऊ भजन मंडल यादव समाज द्वारा भजन प्रस्तुत किए जाएंगे। 14 अप्रैल को महिलाओं का भजन गायन व शाम को जागरण का कार्यक्रम होगा। सभी भक्तों के लिए भव्य महाप्रसाद होगा। ज्ञात रहे कि पिछले दो वर्षों से कोविड के चलते महाप्रसाद नहीं हो पाया। कार्यक्रमों के सफलतार्थ श्री हनुमान मंदिर समिति के सभी कार्यकर्ता एवं भक्तगण प्रयासरत है। अनाथों के जीवन को सुखद कर उन्हें उनका उचित आश्रय दिलाने के लिए राज्य सरकार द्वारा विभिन्न संवर्धन योजनाएं लागू की जा रही है। अनाथों की देखभाल में निजी अनाथालयों का भी बड़ा योगदान रहा है। इन अनाथालयों में मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध हो, इसके लिए निधि दिलाने का प्रयास किए जाने का आश्वासन महिला एवं बाल विकास मंत्री एडवोकेट यशोमती ठाकुर ने दिया। मंत्री ठाकुर ने हाल ही में शहर के श्रद्धानंद अनाथालय में शिष्टाचार भेंट दी और वहां बच्चों को दी जाने वाली सुविधाओं की समीक्षा की। इस अवसर पर उपायुक्त महिला एवं बाल विकास विभाग रवि पाटिल, उपमुख्य कार्यकारी अधिकारी भागवत तांबे, जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी अपर्णा कोल्ले, श्रद्धानंद अनाथालय की सचिव डॉक्टर निशा बूटी, संयुक्त सचिव गीतांजलि बूटी, कोषाध्यक्ष बीसी भरतिया, सदस्य कल्याणी बूटी आदि मान्यवर उपस्थित थे। एडवोकेट यशोमती ठाकुर ने कहा कि अनाथों को आवश्यक सुविधाएं प्रदान करने के लिए सरकार ने जिला वार्षिक योजना में 3% आरक्षित निधि प्रदान की है।
साथ ही मनपा क्षेत्र में पाँच प्रतिशत राशि उपलब्ध कराई गई है। इस निधि से संबंधित क्षेत्रों में अनाथालयों एवं छात्रावासों में मूलभूत सुविधाओं की व्यवस्था हेतु धनराशि उपलब्ध कराई जाए। इस आशय के निर्देश उन्होंने संबंधित अधिकारियों को दिए। चुनाव से पूर्व पेट्रोल, डीजल, गैस के दाम स्थिर थे। चुनाव नतीजे आने के बाद केंद्र सरकार की ओर से जरूरी चीजों के दाम बढ़ा दिए गए हैं, जिसका बोझ आम जनता खासकर के देश की महिलाओं पर आ गया है। इसी मुद्दे को लेकर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले और महिला कांग्रेस अध्यक्ष संध्या सवालाखे के आदेशानुसार मध्य NAGPUR स्थित अग्रसेन चौक के पेट्रोल पंप पर NAGPUR महिला कांग्रेस अध्यक्ष नैश नुसरत अली के नेतृत्व में महंगाई, पेट्रोल, डीजल, गैस के बढ़ते दामों के खिलाफ आंदोलन किया गया। इस आंदोलन में NAGPUR कांग्रेस कमेटी के रमन पैगवार, रवि गौर, गोपाल पट्टम, मोतीराम मोहाड़ीकर, रवि पौनीकर, रमेश पुणेकर, प्रवीण गौरे, पिंटू बागड़ी, महेश श्रीवास, राजा शेख आदि ने सक्रिय रूप से हिस्सा लिया। साथ ही महिला कांग्रेस की ऋचा जैन, नफीसा अहमद, विजया धोटे, रेखा काटोले, गीता जड़गांवकर, संगीता बनाफर, प्रणीत गायकवाड़, अंजना मडावी, नंदा देशमुख, लीना कटारे, रोशनी पराते, शीतल शुक्ला, वंदना चाहंदे, अलका बिनकर, डायना, कल्पना द्रोणकर, अर्चना भोसले, अर्चना कापसे, अरुणा चौधरी, बबीता वालदे, उज्ज्वला नखाते, हेलन, किरण, हीरा नंदनवार, रानी पंचम, कालिंदी नहाते, कल्पना जोगे, कल्याणी ठाकरे, कांचन शंभरकर, ममता तोमर, माया धापोड़कर, वीणा बेलगे आदि महिलाएं भी आंदोलन में शामिल थी। हाल ही में NAGPUR ट्रकर्स यूनिटी के अध्यक्ष कुक्कू मारवा की अध्यक्षता में NAGPUR ट्रकर्स यूनिटी के पदाधिकारियों की बैठक गांधीबाग में हुई। इस बैठक में कुक्कू मारवा ने केंद्र सरकार से मांग की है कि डीजल पेट्रोल की कीमतों में की गई बढ़ोतरी को वापस लिया जाए एवं ट्रांसपोर्टरों तथा आम जनता को राहत पहुंचाया जाए। बैठक में चिंता व्यक्त की गई कि इस मूल्य वृद्धि से ट्रांसपोर्ट व्यवसाय पूरी तरह ठप होने की कगार पर है। इससे पहले नोटबंदी और जीएसटी के कारण ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री पहले से ही मंदी की मार झेल रही है। NAGPUR ट्रकर्स यूनिटी ने ऑयल कंपनियों को दी जा रही छूट का विरोध व्यक्त किया है। मारवा ने कहा कि आज डीजल के दाम एक सौ तीन रुपये और पेट्रोल के दाम एक सौ इक्कीस रुपये प्रति लीटर हो गए हैं। बारह साल पहले कच्चे बैरल का रेट एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस रुपये था। उस समय डीजल के दाम चालीस रुपये और पेट्रोल के दाम बावन रुपये प्रति लीटर थे, किंतु आज कच्चे बैरल के दाम निन्यानवे रुपये प्रति लीटर होने के बावजूद भी पेट्रोल व डीजल की कीमतें बहुत अधिक बढ़ चुकी है। ट्रक मालिकों को भाड़े की तुलना में खर्च अधिक बढ़ने से ट्रांसपोर्ट कारोबार का संचालन करना बहुत मुश्किल हो गया है। हौसले अगर बुलंद हो तो मंजिल खुद ब खुद कदम चूमती है। यह कहावत सच कर दिखाई है NAGPUR पुलिस दल में तैनात एसीपी संतोष खांडेकर की पुत्री प्रियंका खांडेकर ने। प्रियंका ने यूपीएससी द्वारा आयोजित कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज परीक्षा में देश भर में चौथा स्थान प्राप्त कर अपने माता-पिता और शहर का नाम रोशन किया है। NAGPUR पुलिस विभाग में कार्यरत सहायक पुलिस आयुक्त संतोष खांडेकर की बेटी प्रियंका खांडेकर अपने पिता से प्रेरित है। शुरुआत से ही प्रियंका एक मेधावी छात्रा रही है।
बारहवीं कक्षा की परीक्षा उत्तीर्ण होने के बाद nagpur के वीएनआईटी से इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से 2019 में इंजीनियरिंग करने के बाद वह चाहती तो बड़ी कंपनी में अच्छी सैलरी पर नौकरी कर सकती थी, किंतु प्रियंका ने देश की सेवा के लिए सेना में शामिल होने के उद्देश्य से परीक्षा की तैयारी शुरू की। अपने पहले ही प्रयास में प्रियंका ने 115 शॉर्ट सर्विस कमीशन कोर्स में चौथा स्थान हासिल किया। प्रियंका की ये उपलब्धि अत्यंत प्रेरणादायी है। प्रियंका की अगले महीने इंडियन आर्मी में ट्रेनिंग भी शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही प्रियंका ने एसएसबी इंटरव्यू और मेडिकल परीक्षा भी उत्तीर्ण कर ली है। कोरोना के कारण दो वर्ष बाद राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा दिवस के अवसर पर शनिवार 9 अप्रैल को nagpur महानगर पालिका के दमकल विभाग द्वारा वार्षिक ड्रिल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें त्रिमूर्ति नगर फायर स्टेशन ने 1 मिनट 10 सेकंड में ड्रिल पूरी कर तमाम फायर स्टेशनों को हराकर पहला स्थान हासिल किया। लकड़गंज फायर स्टेशन ने 1 मिनट 11 सेकंड में ड्रिल पूरी की और दूसरे स्थान पर रही, जबकि सक्करदरा फायर स्टेशन ने 1 मिनट 12 सेकंड में ड्रिल पूरी की और तीसरे स्थान पर रही। बबन जाधव 26 सेकंड ने व्यक्तिगत सीढ़ी अभ्यास श्रेणी में पहला स्थान प्राप्त किया। प्रतियोगिता के दौरान मुख्य अग्निशमन अधिकारी राजेंद्र उचके, उप मुख्य अग्निशमन अधिकारी बीपी चंदन खेड़े, थाना प्रभारी तुषार बाराहते, सुनील डोकरे, राजेंद्र दुबे, भगवान वाघ आदि अधिकारीगण उपस्थित थे। शनिवार को सुबह 8 बजे मनपा मुख्यालय के प्रशासनिक भवन के सामने ड्रिल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें एनएमसी के 9 दमकल केंद्रों की 9 टीमों ने हिस्सा लिया। प्रत्येक टीम में 6 सदस्य थे। फायर ब्रिगेड के वाहन से सीढ़ी को नीचे करना, सीढ़ी को पीच करना, पंप को चालू करके पानी के जेट को नोटिस करना, 2 नली की लाइनें फेंकना आदि गतिविधियां इस ड्रिल में शामिल थी।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।